हेलो फ्रेंड्स राधे राधे आज मैं आपको पांच नंबर काना जी की चोली बनाना बताती हूँ देखिए उसके लिए हमें सत्रा चैन करनी है एक दो तीन चार पांच चे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा तेरा चोदा पंदरा सोडा सत्रा सत्रा चैन लेने के बाद तीन चैन एक्स्ट्रा लेनी है अब तीसरी चैन में डबल क्रोसिया करना है एक हमारा तीन की चैन का हो गया और एक हमारा यह अब मुझे 17 के उपर 17 डबल करोसिय करने है हमारी फर्स्ट रोबन कर कंप्लीट हो गई है यहाँ पर मेरे टोटल 18 डबल करोसिया बन गए है और अब हमें तीन की चैन करके इसको मैं ऐसे टर्ण करूंगी और अब फर्ष्ट में मैं डबल करोसिया नहीं करूंगी सेकिंड में मैं दो बार डबल करोसिया करूंगी जो हमारा फर्ष्ट में है वो तीन की चैन वाला डबल करोसिया हो गया और सेकिंड में डबल करोसिया दो बार डबल करोसिया करना है और लाश्ट में भी एक बार डबल क्रोसिया करना है यह हमारे टोटल 34 डबल क्रोसिया हो जाएंगे और इसको इस तरह से कम्पलीट करके मैं आपको दिखाती हूँ देखे हमारी सेकेंड रो भी बन कर कम्पलीट हो गई है यहां पर मैंने पहले और लाश्ट में एक एक बार डबल क्रोसिया किया है और बीच में हर एक होल में दो दो बार डबल क्रोसिया किया है इसी तरह से मैंने यह सेकेंड रोंड कम्पलीट किया है अब देखे इसके थर्ड रोंड पे आते हैं एक, दो, तीन, तीन चैन लेने के बाद इस तरह से टर्न करना है और फर्ष्ट में नहीं डालना, फर्ष्ट में हमारा ये तीन की चैन वाला डबल क्रोसिया हो जाएगा, और सेकिंड में दो बार डबल क्रोसिया करना है, और अब देखिए, तीन में हमें एक, एक बार डबल क्रोसिया करना है अब, और हर फर्ष्ट राउंड में दो बार डबल क्रोसिया करना है, अब मैं ये दो बार किया मैंने, एक, दो, तीन, तीन में एक, एक बार और अब फॉर्ष्ट में मैं दो बार डबल क्रोसिया करना है, इसी तरह से फिर आगे, तीन में एक, एक बार और फॉर्ष्ट में मैं दो बार डबल क्रोसिया करना है, और लास्ट में मैं एक और उससे नेक्स्ट में मैं दो बार डबल क्रोसिया, इसी में मैंने एक एक बार और फोर्थ में दो बार ये देखें दो बार डबल क्रोस या फिर एक दो तीन तीन में एक एक बार और फोर्थ में दो बार इस तरह से मैंने ये राउंड कंप्लीट किया है और लास्ट में मैंने दो बार और फिर एक बार जिस तरह मैंने सुरू में किय था अब मैं आ गई हूँ इसके फोर्थ राउंड में फोर्थ राउंड में देखिए एक दो तीन तीन चैन लेनी है और फर्ष्ट में हमें नहीं बनाना और सेकिंड में हमें डबल क्रोशिया करना है यहां पर हमें बाजू निकालनी है तीन चार पांच यहां पर मैंने छे डबल क्रोशिया कर लिये है यह हमारे तीन हो गए चार पांच और यह छे छे डबल क्रोशिया करने के बाद हमें यहां पर नाइन ऐसे ही छोड़ने है एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो नो छोटने के बाद यहां पर मैं डबल क्रोशिया करूंगी यहां पीच में मुझे तेरा बार डबल क्रोशिया करना है दो, तीन, चार, पाच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, तेरा, तेरा डबल क्रोशिया करना है प्रोशिया करने के बाद फिर से मुझे नाइन होल ऐसे ही छोटने है एक, दो, तीन, चार, पाच, छे, साथ, आठ, नो नो में मैं फिर से छे बार डबल क्रोशिया करूंगी यहां पर और इस तरह से मैं यह राउंड कंप्लीट करती हूं देखे चोली बन गई है और अब मेरे पास यह 25 डबल क्रोशिया है और अब मैं एक राउंड ऐसे ही डालूंगी 25 के उपर 25 डबल क्रोशिया बनाऊंगी इसी तरह से मैं इस राउंड को कंप्लीट करूंगी मैं यह डबल क्रोशिया कंप्लीट करके हर एक के उपर एक एक डबल क्रोशिया करना है और इस तरह से मैं कंप्लीट करके आपको दिखाती हूं तेखे ये हमारी पांच नमबर काना जी की चोली बन कर त्यार हो गई है आपको ये कैसी लगी प्लीज कोमेंट करके बताना प्लीज मेरी वीडियो को लाइक और चैनल को सस्क्राइब करना थैंक यू फोर वाचिंग